हेलो व्यूअर्स, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे मीन राशि वालों के लिए। जिन जातकों की मीन राशि है उनके लिए 2018 का भविष्य किस प्रकार का रहेगा, वे सब जानकारियाँ इस वीडियो में मैं आज आपको दूँगी। उनका भविष्य किस प्रकार का होगा, उन्हें कोई परेशानी तो नहीं होगी, उनके लिए कौन सा शुभ समाचार लेकर 2018 आ रहा है। जिन जातकों के नाम का पहला अक्षर दी, दू, दे, दो, चा, ची, थ, झ व त्र से स्टार्ट होता है, वे सभी जातक मीन राशि के अंतर्गत आते हैं। जो व्यक्ति अपनी राशि आइडेंटिफाई नहीं कर सकते तो वह इस तरीके से भी अपने नाम का पहला अक्षर जान करके भी अपनी राशि आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि उनकी राशि कौन सी है। तो चलिए आइए जानते हैं हम उनका भविष्य 2018 किस तरीके का रहेगा। सबसे पहला फ़र्स्ट पॉइंट मैं आपको बताना चाहूँगी स्वास्थ्य के प्रति, यानी कि उनका स्वास्थ्य किस प्रकार का रहेगा। सिर दर्द व शुगर विकार तथा संतान पक्ष की चिंता उन्हें थोड़ी बहुत सताएगी, लेकिन घबराने की कोई जरूरत नहीं है। उदर विकार आदि इस वर्ष में आपको थोड़े बहुत हो सकते हैं, तो आप थोड़ा सा अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखेंगे तो आपके लिए ये वर्ष अनुकूल रहेगा। सेकंड पॉइंट हम बताते हैं आपको घर परिवार से रिलेटिव, यानी कि घर परिवार में इनका माहौल किस तरीके का रहेगा। निकटतम संबंधी के स्वास्थ्य के कारण परिवार में थोड़ी बहुत चिंता रहेगी। इस वर्ष पारिवारिक में मांगलिक कार्य का भी योग बन रहा है, यानी कि जिन व्यक्तियों की शादी के योग नहीं बन रहे हैं, जो अपनी शादी को लेकर बहुत चिंतित है, उन्हें उनकी शादी होने के तय होने के योग पूरे पूरे बन रहे हैं, यानी कि उनकी शादी होना निश्चित है इस वर्ष। नवीनतम भौतिक साधनों की प्राप्ति के विशेष प्रयास होंगे इस वर्ष। थर्ड पॉइंट हम बताते हैं आपको व्यवसाय के बारे में, यानी कि उनका व्यवसाय किस प्रकार का होगा। इस वर्ष मीन राशि वालों को ग्रहों की अनुकूलता का प्रभाव वर्ष भर बना रहेगा। आपको अनुकूलता से युक्त परिस्थितियाँ भी प्राप्त होगी। आपका कारोबार भी पूर्ण क्षमता के साथ विस्तार ग्रहण करेगा। तकनीकी प्रबंध क्षमता के कारण व्यवसाय क्षेत्र में कार्यभार बढ़ेगा और आपको लाभार्जन भी अधिक होगा। बेकार पड़ी पुरानी संपत्ति का उपयोग भी व्यापार में हो सकता है। निर्माण पर व्यय भार बढ़ेगा। खरीद बिक्री में अनावश्यक दबाव के कारण तनाव थोड़ा बहुत रह सकता है। शरीर सर्विस क्षेत्र में मई जून की अनुकूलता मिलेगी, लेकिन जुलाई से सितंबर में परेशानी थोड़ी बहुत आ सकती है। लेकिन राजनीतिक संबंधों का लाभ आपको मिलेगा। राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े हुए व्यक्तियों को थोड़ी कड़ी मेहनत अगर आप करेंगे तो सफलता के पूरे पूरे योग इस वर्ष आप दिखाई दे रहे हैं। फोर्थ पॉइंट हम बात करते हैं धन संपत्ति से रिलेटिव, यानी कि उनको धन से रिलेटिव कोई परेशानी तो नहीं होगी आने वाले साल में। पुरानी धन संपत्ति के निपटारे से प्राप्त धन से नई संपत्ति खरीदने के योग मिल रहे हैं, यानी कि आपके कोई भी प्रॉपर्टी डीलिंग का डिस्प्यूट अगर चल रहा है तो उसका, उससे आपको निजात मिलेगी और आपके सभी कार्य बहुत अच्छे होंगे। फिफ्थ पॉइंट हम लेते हैं यात्रा एवं ट्रांसफर से संबंधित, यानी कि जो सरकारी नौकरी से रिलेटिव व्यक्ति है, गवर्नमेंट सेक्टर से जुड़े हुए हैं, उनके ट्रांसफर के पूरे पूरे योग इस वर्ष नजर आ रहे हैं। उनके ट्रांसफर हो जाएंगे इस साल के अंतर्गत। अगर वे अपने ट्रांसफर से बहुत अधिक परेशान हैं, अप डाउन करके बहुत अधिक परेशान हो चुके हैं, तो ट्रांसफर इस साल निश्चित हो जाएगा उनका। गृह नगर में वापसी होगी। धार्मिक तीर्थ यात्रा का सुख भी आपको इस वर्ष जरूर मिलेगा। अब हम बात करते हैं स्टूडेंट कैटेगरी के लोगों के बारे में, यानी कि जो व्यक्ति परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, तो उनके लिए बहुत ही खुशखबरी की बात है। इस साल आपके पूर्ण सिलेक्शन के योग बन रहे हैं, लेकिन आप थोड़ी सी मेहनत अपने हिसाब से जरूर करिए, लेकिन आपकी सफलता के योग पूर्ण रूप से मिल रहे हैं। आपको सरकारी नौकरी मिलने के भी पूरे पूरे योग नजर आ रहे हैं। मीन राशि वाले गवर्नमेंट सेक्टर में अप्लाई करेंगे तो जरूर सफल होंगे। लास्ट पॉइंट हम बताते हैं कि आप किस ईश्वर तथा भगवान की पूजा व आराधना करें ताकि आपके जीवन में आने वाली छोटी मोटी परेशानियां दूर हो जाए। आप मेरा कहना मानेंगे तो मैं आपको सलाह दूंगी कि आप गणपति की उपासना करना शुरू कर दीजिए। वे बुधवार को किसी भी आसपास के गणेश जी के मंदिर में जाकर एक दीपक जरूर अवश्य जलाए। इस ये आपके लिए बहुत ही शुभ कार्य व लाभप्रद इस शुभ कार्य व लाभप्रद होगा। फलदार पौधों का रोपण भी आपके लिए बहुत ही लाभप्रद होगा और यदि आप पुखराज धारण कर लेंगे तो ये आपके लिए सोने पे सुहागा होगा। आपकी जो भी कोई विशेष है, आपकी जो भी कोई इच्छाएं हैं, वे जरूर जरूर पूरी होगी। ये थी तो छोटी सी जानकारी मीन राशि वालों के लिए उनका 2018 किस तरीके का रहेगा। यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब जरूर करें एंड कमेंट्स बॉक्स में जाके प्लीज़ आप कमेंट्स जरूर करें ताकि मैं नए वीडियोस में उन सुझावों को इंक्लूड कर सकूं और आपके लिए बेटर से बेटर वीडियो बनाने की।